बिस्मिल्लाहिर्माइन रोहीम और कुल मिलाक रिष्थियाक रोभी इसमें बीच मैदान पर कुछ इस रनों में ये मुकाबलाला के दूसरी पारी शुरू होगी जीतने के लिए 207 रनों के आवश्रकता है और विकेट जिस प्रकार से तयार किया है तारिफ मेनेजमेंट की भी करनी होगी जिस प्रकार से इस विकेट को बनाया है काफी अच्छा विकेट है बले बाजी के अनकोल ये विकेट है रोभी इसके करके विकेट को काफी पसंद करते हैं क्या वो आज बड़ी पारी खेलेंगे क्या बड़े स्ट्रोक्स हमें देखने को मिलेंगे क्या दर्शकों का मन्नोरंजन करवाएंगे इश्तियाक रोबी इसमें पिछ का मौईना कर रहे हैं और कुल मिलाकर काफी फ्लाट विकेट है अलाकि क्रेक्स तो जरूर है लेकिन कोई मदद नहीं मिल रहा था गेंद बाजों को और दिरे दिरे दर्शक जो बॉंडरी लाइन है रेखा जो है उसके पीछे जा रहे हैं कुछ इस रनों में दूसरी पारी शुरू होगी और फील्डर्स पी अपना अपना स्थान लेने के लिए जा रहे हैं कुल मिलाकर जीतने के लिए दोसो साथ रनों का लक्ष सामने मिला है चुनोती बरापोन लक्ष है माउट एवरस्टी की चड़ाई करनी होगी क्या बले बाजी आज मजी बुलाक ने करी है अलांकि पहले उन्होंने दीरे से बले बाजी करी संबल कर बले बाजी कर रहे थे उसके बाद जब स्लोग ओवर्स शुरू है क्या ताबर तोड़ बले बाजी उन्हों ने करें बड़े छक्के जड़े अंतिमोवर में और 206 तक टीम को पहुँचा है जीतने के लिए 207 रनों की आवशकता है प्रारंबिक जोड़ी इसमें बीच मैदान पर इश्तियाक रोबी के साथ जो दूसरे बले बाज आ रहे हैं सिकोर बोड अपडेट हो रहा है और लगातार दर्शक अभी भी आ रहे हैं अपना सब को छोड़ कर आए हैं और बशारत मक्बूल मुदसिर नजीर स्माइल किंग लाई उप्रसारन का हिसा है और अगर हम ओफ साइड पर एक नज़र डोड़ाएंगे वहाँ जो लाइन के पीछे जो जगा है वो बरा हुआ है स्पेक्टेटर से और अगर ओन साइड की बात करेंगे वहाँ पर भी दर्शक काफी बैचे हुई आनले रहे हैं जो मैच खतम हुआ था जब पहले पारी खतम हुई थी वहाँ टिम टिम आती हुए लाइट समय नज़र आ रही थी क्या मज़ा आ रहा था अलगी सीन्स याँ बानिहाल पे देखने को मिल रहा था बीपियल बानिहाल प्रीमेर लीग का यह मुकाबला है काफी लोग इसलिए आयें जानते हैं इश्तियाक नाग वो बले बाजी करेंगे आज लेकिन कुछ खास कर नहीं पाए इश्तियाक रोबी आज टीम लाइनप में अगर हम विपक्षी टीम की बात करेंगे वो इस समय बले बाजी करने के लिए बीच मैदान पर पहुंच गए हैं और दीरे दीरे सबी दर्शक जो है अपना अपना स्थान ले रहे हैं कुछी श्रनों में मुकाबला होगा और मुनावर भाई जिस पकार से मुझी भुल हक ने अंत में बले बाजी करी है और अंत मुवर में ताबट तोड़ बले बाजी करी है वेल्कम बाक वेर आल सट फॉर दीरे चेज़ अस हाली मादान क्रिकेट कलब हाव मौटन क्राइब ट्राइब दीरे नीड तू जिरो सेवन इंडियर अलाटिट 20 ओर्स तोड़ गोगे तो जाए लुकाषि नष्माच भुल शबाट थान पर बाजे प्राइब ऑस्टे जाएब भाजाय बाजी करी जह वाह सिद्वाई तो इस होड़ गजस्टिए कि टीरे प्राइब भी लिग्ट थॉर इस सब्स्थर टीरे ज्यरे सत्राइब तो इस्थ लिज वह जोर्ट बाद जार चीज अचीज टोहाई टूहल अबाद इवन्जार इंटेज चीज विट विज वट वोड दोड़ गोड़ा पाद फे वोड़ दे प्टार बाद वाद ऑट गाम जीबुक अट इन्यूज अट अब एंग अड़ टोड फा इन्यूंग इन्यूज अट the whole show that was all about his glass some good shots it was not about the slog hitting but the shots he played they were off all that copybook style on every aspect of the ground every side of the ground offside onside long on long off they need 207 and it was his innings which took care of things of bunny hall titans but now they have got a big responsibility they need to get ishtiaq ilahi robbi in a quick succession in a quick time if they wanna stay in this chase if they wanna chase this one down because this guy is known for his quality he is known for this type of caliber he is known for this type of shows whenever he stays there he is known for finishing touch he is known to finish the games as soon as possible but today he has not an easy task to do he has not an easy mountain to climb he has got a herculean task ahead of him it's 207 on a tough wicket here at the body where the ball is stalking but the ball is making batter dance over its tunes it's not easy for the batter but the guy the little lad the young lad from Bergam made it look so easy so class it was all about his class the shots he played they were exceptionally good enough we are all set for the chase as Halimadan cricket calumni it 207 and outworked their two openers it ishtiaq ilahi robbi and as soon our score updated another batter was now we will let you know about well they have got saakim nazir in the list they have got Adil Zuhur there and they have got this man it's ishtiaq ilahi robbi and he is opening the innings today well nog will be operating I think yes it's nog he's coming to bat first he's coming to ball first well it's all about his first but today he left first as far as the batting is concerned well nog is ready for his show he has not done enough when it comes to balling but he has got the responsibilities as far as his balling is concerned well in batting he disappointed his fans and the crowd is ready we're all set for the chase big man ishtiaq ilahi robbi against to nog it was ishtiaq ilahi who took the nog's wicket in the first innings but here nog has a chance to get robbi's wicket he has a chance on a very first ball of the innings we're all set for the big chase who is gonna take on who is gonna dominate who is gonna find his upper hand over each other it's big glams of the valley out up against each other it's ishtiaq ilahi robbi taking on ishtiaq rasul here we go first ball coming up nog is ready to ball ishtiaq ilahi robbi robbi is all set to take nog on big man two big guys from the valley up against shot down the leg side it has beaten everyone there pace from log and way down the leg side and extra start the chase it's two one by and one extra and they have started the chase it's two on the board without the ball being bolt in now well nog started his o with an extras and the new batter were yet to know his name he's out in the middle to nog this time and the stops flicked away flicked away field restrictions is on but there is a protection a protection that no batter would love to see and it's three four nine in our number first it's majid khan and ishtiaq rabbi two opening batters from the halimadan cricket club out in the middle nog to robbi once again this time edge little edge but straight to keep up no one there it's a door delivery and now should have lost love for ishtiaq ilahi robbi well it was robbi who took the wicket of nog in the first innings but here nog has got a chance to get robbi's wicket two big nams two big stars of the valley up against each other at the bunny hall cricket stadium it's the brown bunny hall premier league edition edition 10th and here we go nog once again ready to the door school this time again picked it away straight to the fielder one under a quick single there and ishtiaq rasul is away majid khan is one ishtiaq has opened his account robbi has opened his account ishtiaq nog has till now given away four runs from his three balls it's four for none in over number first three more deliveries to go in this over here comes majid khan what has majid khan his stance is as far as his stance this comes it looks good but he should take care of the chase they have got a big chase again this time play enemies it kisses that outside edge luckily for the batter he escapes on the outside edge it was almost he nicked that but majid khan survives now it's four for zero in 0.4 balls first two of the game in progress war is now going for majid khan majid is ready he is on one from two balls goal advances wanted to hit that one misses it comprehensively this time the ball didn't bounce that much as the batter expected but the keeper is beaten as well and they have escaped for a bye and this one run it's five for zero in the first two a last ball of rug so coming up and it is gonna be ishtiaq last time in this over it's robbie was in arc two big nams who is gonna deal who is gonna seal the deal in the final delivery shot outside of stem water to slash that one but misses it it's a pace from knock and look at his breathing fire at the moment even the keeper is unable to collect that one and two runs there two buys there and two extras to end the over it's seven from the over number first seven for none from the over number first ishtiaq naa ki ye joh gain thii off stem ke seed me a raha thii kheel na chate thai puri tarashe chuk gae wicket kiper bhi chuk gae thai or gain third min shitr me chalhi gae thii ekstra zyadha dhe raha hai aatharik ranu me yaa aatharik ranu me yaa aatharik ranu me yaa aatharik ranu me yaa aatharik ranu ito made zarapa huwa tha और ishtiaq roby family waah saam n te wale chao pa rahe three game two kao have to go up to kun hai nnei siamna kiya hai eh run banaka na bad majid khan ishtiaq roby ke saath pari ke shuruwaat karne ke liay hai hai wicket kaafi achha hai kaafi ae kafi acha wicket binar hai hai or presun shah ya ban yal premier league ke jo karta darta hai unki karne hooghi jiis prakar se hunhounne this wicket ko maintain karke raka hai or ishe bale باز mohinah karine is wicket ka offside ke agar haem bat karengue aig slip hai deep backward point पॉइंट है पॉइंट वहाँ स्वीपर कवर नजर आ रहे हैं लॉंग ओप पीछे लॉंग ओन भी पीछे नियुमू के अनुसार टीटुएंटी में आप खाली दो किलाडियों को तीज गस दैरे के बाहर रख सकते हैं वही समय स्वीपर कवर और डीप कवर नजर आ रहे हैं यहां सामना करने के लिए माजिद कान तयार हो रहे हैं, इस्तियाक नाग ने पहले ओर में साथ रन खरीच के अन्टिम गेंड पर पूरी तरह से बीट किया था और अलताफवानी कोटे का वो पहला ओर करेंगे पारी का दूसरा ओर उस चोर से करेंगे जिस चोर से गेंद बाजी होती है इस मैदान पर विकेट कीपर काफी दूर स्टम से खड़े हुई और ओर दूसरा दूसरा यहाँ गेंद बाजी कर रहे हैं और फील्ड के उनसार यहाँ गेंद बाजी कर रहे हैं ओफ साइड में चेक लाड़ी, ओन साइड में चार नजर आ रहे हैं कदमों का इस्तेमाल क्रीज छोड़ कर बाहर आये थे बाहर इस सिरा लगा गेन जा रहे हैं तर्ड में शेतर में इस बीच दोनों ही बले बाजू ने चेल कदमी करते हुए इत्मिरान के साथ एक रन पूरा किया है किसी भी तरह की कोई जलिद बाजी नहीं, कोई हर ब्रात नहीं एक रन के साथ टीम का स्कूर आट रन बिना किसी विकेट पर एक दशमलब दो ओवर की गिंद बाजी अब तक हुई है इस्थियाक रोबी सामने वाले चोर पर तीन गेंदू काप तक उनोंने सामना किया है एक रन बना करना बाद और इस्थियाक नाग ने पारी का पहला ओर किया था ओफस्टम के बार सीधी रह रही थी विकेट कीपर के गिलाउज में बैक फुट पर इस्थियाक रोबी को बीट करती हुई गेंद विकेट कीपर के गिलाउज में क्या गेंद थी ओफस्टम की सीध में लगातार गेंद बाजी कर रहे हैं और आठ रन टीम का स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पर माजित खान दो पांच गेंदू का उन्होंने सामना किया है इस्थियाक रोबी एक रन बना करना बले है वो प्राप नहीं कर रहे हैं उन्दरोनी बाग लगा बले का गेंद जा रहे हैं थर्ड में शेतर में एक रन पुरा किया दूसरे के लिए इस्तियाक रोबी आ रही है आसानी के साथ यहाँ दूसरा रन भी पूरा हो गया था ओफ स्टम के सीध में अलाकि केलना चाहते थे ओफ साइड में उंदरूनी बाग बले का लगा था कुछ किसमत वाले रहे थे किसी राल लेने के बाद वाँ स्टम स्क्यो रेकोशिन नहीं हुई है और कुल मिलाकर इस एक रन के साथ दस रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर इश्टियाक रोबी तीन पांच गेंदू का उन्होंने सामना किया है माजित खान दो रन बनाकर नाबाद पांच गेंदू का सामना किया दीमी शुरवात और संबली हुई पारी अब तक दोनों छोर से देखने को मिल रही है दर्शक काफी आए हैं इस मुकाबले का वो आनन्द ले रहे हैं प्रीमेर लीक एह मुकाबला इस गेंद को केला गेंद गई वहां लॉंग ओफ शितर में फंबल हुआ लेकिन वहां बैक अप कर रहे हैं टेक लाड़ी पलड़ कर दूसरे के लिए रोभी आ रहे हैं इत्मिनान के साथ दूसरा रन भी पूरा हो गया है इसी प्रकार की यहां बले बाजी करनी होगी जब बड़े स्टोक्स नहीं आ रहे हैं आपको स्कोर बोड को चलाना होगा टैप करना होगा और एक-एक रन से बढ़ाना होगा इश्तियाक रोभी पांच-छे गेंदू का सामना किया ओफसाइड में कोई सिलिप नहीं है नज़र आ रहे है डीप बैकवर्ड पॉइंट स्वीपर कवर लॉंग ओफ और एक डीप कवर नज़र आ रहे हैं चार किलाडी ओफसाइड में नज़र आ रहे हैं ये गेंद मिडल स्टम की सीध में सीधे बले से स्टोक लिया गेंद जा रहे हैं वहाँ लॉंग ओन शेतर में डीप में किलाडी ताइना थे उन्होंने वहाँ गेंद को फिल्ड कर लिया एक से नहीं रोक सकेंगे इस्तियाक रोबी को दीरे दीरे वो बड़े स्कोर की और अग्रिसर हो रहे हैं विकेट की मिज़ाज को परकना होगा बंबना होगा और वही यहाँ इश्तियाक रोबी कर रहे हैं हलांके फ्लाट विकेट है काफी मेहनत और मशकत के बाद इस विकेट को तैयार किया गया है इसी प्रित्योगता के लिए हलांके इसे पहले भी से काफी एडिशिन्स इस प्रित्योगता के हुएं बीपियल बानिहाल प्रीमेर लीग का ये एहम मुकाबला मुनावर भई जिस प्रकार की शुरुआत अब तक हुई है दो वर्स के बाद 13 रन कोई विकेट नहीं खोया है प्रारमिक जोड़ी समय बीच में दान पर फोज शुरुआत देनी का प्रियास करने हैं और अब तक सफल हुए है केला उसको गेन गई थर्ड में शेतर में दीप में खिलाडी तायनात उन्होंने वाँ गेन को फील्ड कर लिया है और अभी भी अमपैर की इशारी की प्रित्थिक्ष गया गेन सीमा पार चली गई है और अब इशारा आ रहा है कि फंबल हुआ उसके बाद सीमा पार विश्वा से बरा हुआ स्ट्रोक नहीं था उफस्टम के बार केलना चाते थे कवर्स के उपर से बारी सिरा लगा आउट फिल्ड इतना तेज है कि एक बार गेन गैप में चली जाती है फिर रोकना मुश्किल हो जाता है अगली गेन ना की रोबी के लिए खेला उसको गेन स्क्वेर लेक्षेतर में और रोबी क्या विकेट मिलेगा या और इस प्रकार से वाँ इश्ट्याकनाग सेलिब्रेशन कर रहे थे जेश्टम बना रहे थे लेकिन अंतियम समय तक संतुलन खोया वाँ फिल्डर में और एक असान सकेट छूट गया है लॉलिपॉप गॉन दाउन इस हौसाइल जवरे अगा अगाँ ज्रूट मैं य्वरे यूवर्ण ओेश्टम एंटेव लग्वाटाइल जया प्रेश्टम पाक्टीपॉप अगिस्वारे आट अग्वाटाइल it's 17th and an study start good start cautious start to be precise here comes nog again ishtiak rasul to ishtiak elai and elai pushes it down towards extra cover will pick up a single it's 18 without loss we are in over number three nog isn't happy he can't believe he looks in disbelief as pillar dropped a lollipop there juicy one gone down gap or aperture gone down should have been taken next ball trying to work it on to the onside early into the shot early into split and ball goes down towards pointer will pick up another single 18 and no harm done still thinks under control but it is a steady start cautious start trying to make a statement they are trying to milk the ballers they're trying to put up a show over here and that's why they're looking cautiously power to this big chase a memo total in front of their side and uphill task top task it's 17 without loss oh next one look at that he is breathing fire he is spinning fire look at that one cranking up and ishtiak rasul had no eye i mean ishtiak elai had no idea against ishtiak rasul nag is spitting fire he's carrying sting like scorpio and here's the cobra style he's spinning fire over here he's spitting fire he's bowling a tremendous space cranking up again and again next ball oh does it make it this look at the celebration nog went up finger goes up and it's ishtiak rasul ishtiak elai walking back to pavilion well caught by the cricket keeper was an easy one but what a goble what a take an excellent catch trend is innings curtain is down for ishtiak rabbi he's walking back to pavilion and nog carrying his team like scorpio here he does that with that outswing delivery now getting real rid of ishtiak rabbi in event number three we were talking about that steady start cautious start but that was unplayable one it was just the beauty of the baller it was just the class of ishtiak nag from south kashmir water delivery scared him up perfectly set him up and then ball shaping away and setting him up in the end wicket keeper does the rest in style it is just bukhara wicket coming 17 for the loss of one there in ever number three well the bite the bite ishtiak rabbi is never gonna forget and this time it's smog he has his final laugh over rob it was rob who celebrated his wicket in the first innings and now it's snog who took care of the rest the plan was set he brought him some quick deliveries pitched one shot then on the legs out at this time he trapped him both this one quick on the stumps and robbie had no idea why to play or where to live whether to live and nicked it in the final time and the keeper behind the stumps did rest and in this process first one goes down and the big one goes down robbie walks back to the pavilion and out comes the new batter it's 19 for one up to number three here is over number four where is gonna ball but what an oh what an event fall over from knock was all set up for robbie he was all set up he was he celebrated his wicket when the catch went down but now he got his revenge he got his revenge finally again this time on the stumps played this one straight to the field there one run there and the one run will take second 20 it's 20 for one it's adil zuhur the new batter the another talented batter walks to the pavilion and adil zuhur has got disabilities as rock there he walked back to the pavilion he parished he misses his chance he failed and failed miserably but adil zuhur is the batter who could take it on who could take this chase down to his team's kitty majit khan on the other side is on four altavani is the bowler seven runs from his 1.1 overs goes down the ground but straight to fielder and he misses it but another backup is there and one run there and the single will take to go to 21 it's 21 for one of 3.2 overs altavani eight runs run about till now perfect start for the titans as the pressure is building over halimaidan cricket club they have to chase 207 in their allotted overs and that process they have lost each dog robbie the wicket they would not have expected to be lost in this quick succession 21 is on the board in four overs it's worth over in progress and they lost their man batter robbie walked back to the pavilion and nog is the man who took that wicket again this time he has knocked him over and the middle step goes for a walk it's altavani this time who celebrated in style majid khan departs captain departs and halimaidan cricket club they are in a deep deep trouble deep trouble at the bunny hall cricket club they are missing the lines they are missing everything here and they are almost missing the chase you won't have expected this from the halimaidan cricket club they lost two wickets in a quick session it's 21 for two and 3.3 overs and the big two wickets majid khan and robbie is back to the pavilion two uplers are back to the pavilion it's adil zor in the middle and who will be walking to the middle the new batter there well altavani what he has got that unusual action but both this one pitched it up right through the gate and majid khan had no idea has knocked him over and mayoral stamp goes for a walk it's still there on the ground and empire is there to make the stamps ready once again it's 21 for two in 3.3 overs all that when he got his first wicket and majid khan the captain departs adil zor is having a word with the batter maybe telling him about the building partnership to build a partnership with him but look at the energy of knock somebody talking of here this is his third match he played two in a day and now it's the third in the night it doesn't matter how many matches he will play he's gonna perform on consistent basis he comes first he saves first he balls first he bats first this is his class and he's the top notch from that part of the world we call south kashmir he's a shining star from that part of the world and he has shown that caliber again look at his energy he's a real athlete and this is called the great athleticism he's at his very own best once more here at bunny hall well the things aren't going as per the plans of ali madhan cricket cup the bunny hall titans are all oh ali madhan cricket cup altafwani has joined at the party and knock on the other side you talked about his three matches in a this is what makes no different from the other place beyond matt be on the both sides of the valley this side of the tunnel or that side of the tunnel it's nog who is going to prove his mettle and he has got his fans all over the ground they're up on the feet and they are celebrating every moment that knock is cherishing here at the bunny hall cricket stadium it's 21 for two and out walked mushtaq lefty is the new batter he's gonna face the likes of altafwani altafwani eight runs one wicketer one big wicket of majid khan the captain who departed and now it's over these two batters mushtaq lefty and adil zur but as far as adil zur is concerned he has got a big responsibilities according to his class again this time look at the ball it's quite an unplayable delivery pitched it up in swing delivery coming in sharply and the batter has no chance to play that one luckily that he escaped that one and look at the crowd they're behind the ball cheering and they are applausing every moment it's 21 for two in three point four holes two wickets up to the queen a keyster and board power or mushtaq lefty up to the corner on the other hand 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 यहां पारी का प्रोगती पर है आजिल जोहूर एक रन बना करना बाद साथ देना होगा मुझताक लेफटी का लांकि वो लेपर आप नहीं कर रहे हैं अलताफ वानी कोटे का वो दूसरा ओवर कर रहे हैं अब तक उन्होंने नौ रन करच के इश्तियाक नाग वहां कवर्स प पढ़ने के बाद अंदर आ रही थी इसको केलना चाहते थे स्क्वेरले के ऊपर से लेकिन गेंद और बले में कोई मुलाकात नहीं हुआ थाई पे टक रहे हैं अंतिम गेंद पर कोई रन नहीं ओवर पुरा हो गया है और कुल मिलाकर 207 लक्ष सामने मुझी बुलाक 55 रन की पारी उन्होंने के लिए और अब तक जवाबी कारवाई में 22 रन दो विकेट के नुकसान पर दो वर्सकाना बाकी पावर पले में अभी भी 185 रनों के आवश रकता है 96 गेंदु काना यहां बाकी आदिल जोर और मुश्ताक लेफटी दो बले बाजी समय बीच मैदान पर विकेट काफी अचा है फ्लाट विकेट है और जिस प्रकार से मुझी बुलाक ने बले बाजी करी थी संबल कर वो बले बाजी कर रहे थे और अंत में उन्होंने बड़े स्ट्रोक्स लें और 206 तक टीम को पहुँचा है और यहां सामना करने के लिए मुश्ताक लेफटी सा इसा जाया गया है इसा लग रहा है कि वो शॉट गेंदू का यहां प्रियोग करेंगे और शॉट गेंदे हलांके काफी असरदार साबित होते हैं अगर हम T20 की बात करेंगे क्रीज के कोने से लेग स्टम पर कलायो का सारा लिया खेला उसको गेंद जा रहे डीप वहां चार आ रहा है कि वहां से गेंद छिटकीती फंबल हो आता है और गेंद सीम आरेका के बार चोके के साथ 26 रन दो विकेट के नुकसान पर पांच वाव और यहां पारी का प्रोगती पर राउंड दो विकेट लेफ्टी के लिए गेंद फ्रन्ट फूट पर आये हलका तुसे दगेला गेंद को गेंद ऑन साइड में जा रही है दीप में खिलाडी तायनात है उन्होंने वहां गेंद को फील्ड कर लिया है चेल कदमी करते हुए दोड़कर एक रन पूरा कर लिया है इस एक रन के साथ 27 दो विकेट के नुकसान पर आदिल जोर एक मुश्ताक चार गेंदू का सामना किया इस्तियाक नाग ने इस्तियाक रोपी का विकेट असल किया है और क्या गेंद बाजी इस्तियाक नाग ने करी है अगली गेंद क्रीज छोड़कर बार आए उठाकर केला है डीप में खिलाडी तायनात है वो दर्शक बन के रह जाएंगे उनके स करके ऊपर से गेंद सीमा पार जस्ट बुकारा छ्चका क्या स्ट्रोक था सीदे बले से स्ट्रोक लिया चखके के साथ तेजी के साथ अब स्कोर आगे बढ़ रहा है ऑफ्स्टम की सीध मेंद आ रही थी आसान नहीं रहता है इस प्रकार की गेंदू को पढ़ना और फिर ल एक रन पूरा कर लिया है, 34 रन बोर्ड पर, दो विकेट के नुकसान पर, 4.4 ओवर की गेंद भाजी अब तक हुई है, मुझताक लेफटी, क्या वो आज ये बड़ी पारी खेलेंगे, ओफस्टम के बार, कलायों कालां की सार अलिया, केला उसको, गेंड गई है, दीप थोड की नुकसान पर जोकिम लेने की अवश्यक्ता नहीं है, और जोकिम नहीं ले रहे हैं, और कुल मिलाकर अंतिम गेंद काना, बाकी आदिल रेशी को टे का वो पहला ओवर कर रहे हैं, 12 रन अब तक उन्हों ने खरच की, अंतिम गेंद आदिल रेशी की, आदिल जहूर के लि दो विटकेट के नुकसान पर, इस्तियाक इलाही, इस्तियाक नाग ने उनका विटकेट लिया है, एक ऐसी गेंद जिसको पड़ नहीं पाये थे, सीधी रह रहे थी, बार इसी रेक को टकराने के बाद विटकीपर की गिलाउस में चली गई थी, उससे पहले वो सीन याद इस्तियाक नाग का, जब वो गेंद बाजी कर रहे थे, स्केर लेक पर एक कैच चला गया था, और इस्तियाक नाग वहाँ सेलिबरेशन कर रहे थे, लेकिन अंत में जो वहाँ पे फील्डर था, उनका संतुलन खोया, उन्होंने जो पोजिशन बनाई थी, वो फिर संबल न साथ पांच गेंदू का सामना किया है, और आदिल जूहर आठन बना करना बाद, क्या साजीदारी पन पेगी, साजीदारी की यहां पे दरकार है, विकेट काफी अचा है, फ्लाट विकेट है, और मजीब लहक में ये दर्शाया है कि अगर आप जम कर बले बाजी करेंगे, अगर आप संभल कर बले बाजी करेंगे, अब बड़ी पारी खेल सकते हैं, लेगिस्टम के बार, दिशा इन गेंद, पैड से टक रही जा रहे हैं, डीप एक्स्टर लॉंग लेग शेतर में, और फील्ड अरता है नाथ, उन्होंने वहां गेंद को फील्ड कर लिया है, दो रन एक सफल ताउन, उन्होंने बहर जित कर थी, वो गेंद जो कट कर अंदर की तरफ आ रही थी, सीधे वहां मिडल स्टम पे टक रही थी, दूसरा जट का लगा था वहां बैटिंग टीम को, अगली गेंद, राउंड द विकेट क्रीज के कोने से सीधी रह रही थी, सीधे पर अलांकि बानियाल टाइटन्स ते जीता था बले बाजी करने का फैसला, बीस ओवर्स में 206 रन बनाएं, और जवाबी कारवाई में आप तक 27 रन बनें, दू विकेट स्कोएं, ये गेंद, उन्चा लंबा स्ट्रोक, उस और फील्डर हैं, लेकिन दर्शक बन के रह जा पर लूरिए स्ट्स्ट्रोक, जीताइबा टीर, डिस आटे लूड़ हैं, ये भी ये चोट बनेंट बनेंटल, इन्चा लूड़ टेक्ट बनेंट इक्ट पर शीब में लिए जिए को स्कुर्णे स्कुर्णे की बनेंट कर फूल देर्स प्रतितै लहां, लूड़ बनेंदा झाल से धिर मेर झाल झालोग त्थारा झालो जो एंट ट्वार को खिवाओं याग्षीए जिल किस्पोरीं गटार अटाप्वान्ज र 92 आपाफ्टा किस विकट विक उन्हा है न्सेने सरय इकानिक गोह helemaal अज सहिस्मेन अजैन Chung गोसा ये उसकिवोन एंपकिव भरक हे से लिफ luог गो को नहायरी उन सफ वाली लेंटर्स आटक जitz गाओ भॉवट और संग, जाच हम झींटरी हन् सारे कहा chi जो में झात बाल, 44 X उन एंटरू but all top is very in a variating is fair face he's bowling those cutters next ball handsome looking short down towards Kelek will activate and watch he's coming back whether so this could be tight the river child comes in along the bat it oh it's pushing hard and is going back for the third one three runs where digital where they were just a single and given away three runs and now putting pressure on the fielders pushing hard and harder he's back for the third and a 29th he's tied over here first we could falling in 19 and second at 21 now it's 47 for the loss of two after the completion of six of us mandatory power play comes to an end 47 on the boat chasing 207 which won't be easy but if these two brothers can put up a show if these two get together city to partnership and set the turn up and let the middle of come in and just express themselves it's only going to come into play if these two step up to the cage another rishi will be bowling on strike will be mushtaq mushtaq will face other rishi adil zuhur is on to 11 of eight balls thank you all the beloved viewers there are and others here is rishi in the air there is a filter soft dismissal and other rishi celebrating crowd is majestic crowd is amazing crowd is unbelievable but nice care but easy one as easy as you would get and as easy you would like straight into the hand is down to the throat and munter zirwani the red extra cover takes easy one and adil zuhur departs i was just talking about he need to understand he need to bat well but he got over cautious all of a sudden couldn't control his adrenaline in there and ended up straight into the hands but once more they need to do undoable with the bat sakib nazir is in short pack big demarca walks in yesterday i still remember that flick of the wrist up and over and that that was sent away miles off the air and onto the rooftop but today it's a different game it's a different story all together won't be easy for short pack big demarca player to go after the ball from ball one it will take some time but on the side his team is in desperate need of partnership talking of a game of glorious uncertainties yeah if they understand that they can still put up a show they can still find themselves in ascendancy they can take them on and sakib nazir is warming up a bit reflecting his arms it's 47 for three we are in number seven first ball wicket coming adil rishi finds his man he's among the wickets providing his side with a much-needed breakthrough and he finds his man that too in the form of adil zur here is rishi again sakib nazir first ball appeal is going on nog is interested but ampere looks ampere unmood there not shaken it uh he shakes his head in this separable says what are you asking for there was a big daylight between bat and ball so can't be given as caught behind it's 47 for three this is over number seven we are in as we watch rishi again long slip in place there is nog and here comes rishi again to sakib nazir sakib again advances could only manage or mid or mid-wicket and just a singular fun unto another thank you 48 for three as we watch rishi again crowd is in large numbers it is jam-packed stadium once again and i can talk of it's it looks like the kovalon bond tight fist and look at the crowd it's packed and joining shoulder to shoulder and here comes other rishi to left hand and left-handed mushtaq plays it with the soft hands wanted a single and indian gets it with ease so one more run added it's 40 numbers in solidus or 49 this is some chemistry going on over here thank you very much buddy and he's talking of uh atoms and its combination in solidus and that's why i was talking of kovalon bond 49 for three as we're in over number seven thank you night and it's going to be rishi again but these two battles need to bat well i know sakib nazir is talented he's multi-talented but today is the stage but today is the stage and he need to blue his match alone it's high up in the air sky who's wanting field is settling oh he's dropped he's made mess of it all happening over here drama absolute drama and after drama he dropped thank you on the south and others and sakib nazir he was almost gonna he can't believe but he's breathing again he's alive he's unbeaten and like some luck on his side today he's breathing again look at his smile little smile on his face and it was almost gone here he's hot in his mouth for a while but in the end he survives but other rishi is falling some good line today all of a sudden multi-talented all around all around the known for his batting skills but today bowling well over here 49 failed with the bat quite miserable now slip is in place again comes in and this time stands tall to that one pulls it away will pick up a single and that's all he's gonna get out of it it is 49 of 50 it is 50 up after the completion of seven over seven done 50 for three mustak left to 15 eli 11 and others or 11 11 each 11 apiece and it's 50 for 37 done 50 up in this chase well they need 157 in the remaining 78 balls and the crowd is showing their fellow flights once again i don't know it what's it for as the lights gone off they're turning it off and the crowd once again have taken their phone and look at the fireworks going on at the ground this is what it is for this is what the lights have been turned off and some fireworks going on torches are on lights all over the ground well halli madan cricket gulp they are in a deep deep darkness they need to chase this one down if they want to be in this tournament it's 50 for three of seven overs now the recovery rate is climbing it's climbing high to the mountain it's 12 over from here 13 overs remaining and they have a recovery rate of 12 per hour from 13 remaining goals and the two batters saakim nazir and they got mushtaq lefty there and the shots were played by mushtaq lefty he is on 15 and the other side saakim nazir he is yet to show his talent and the guy is able to turn the tables around he can turn the tables around but his team is in that need adil rishi completed his second 16 from his tours and has picked up one big wicked of adil zuhur and here is saakim nazir once again he is ready at his batting markup who is gonna ball from the bowling end saakib is on two mushtaq is on five 50 is on the board and the recovery rate is 12.08 adil has completed his tour 16 rounds and has picked up one big wicket of adil zuhur here comes saakim nazir on two is ready this time advance is flicked away flicked away beautiful shot straight to the field one run there and the single will take second 51 as far as the singles are concerned well bunny hall titans they are not much disturbed as far as the singles are concerned they know that they have and on the board and the singles aren't going hurt them in any situation at any time it's 51 for three once again to lefty again this time punched away to the field one run there saakib is back on strike 52 idris is the bowler a guy playing for friends motors novel is here at the bunny hall operating with the ball for bunny hall titans 52 for three saakib is back on strike other east sock once again advance a large tie in the air it's just a single some ground rules applying here it's disturbing batter there he had made an absolute connection to hit the ball but what else could you done could you do i think he will be disappointed somehow he managed to hit that away but luck isn't in that favor and supporting bunny hall titans at the moment it's 54 for three back upon it's 53 for three as mushtaq lefty is back on strike again this time inside edge straight to the fielder once again it's a single and the singles aren't going hurt bunny hall titans as far as this year is concerned as it's climbing up the required run rate it's touching heights it touching skies and they are not able they need hits two or three hits from every single low from here saakib has got responsibilities once again advances wanted to hit that one you miss he's playing slogging blind hits but isn't making any contact with the ball it's just bowler and the keeper talking at the moment and saakib is standing in between he is on four from seven balls it's 54 for three in over number eight last ball of the over coming up they need 153 from the remaining 12 hours after this one where is saakib nazi taking on the last ball they need hit and saakib need it desperately slower one curved away guided away but straight to the field once again it's single to end the oh it's a no ball well mushtaq lefty has a chance to open his arms it's free hit coming up as as idris overstepped a chance for halimaidan cricket club to take idris on he has given away six runs from his five balls till now mushtaq has a chance to take him on where is this ball going again play enemies it's a white ball it's way outside the upstream and the freight is still on mushtaq lefty is there he desperately need this hit they need a six trend the over and if they want to make this match interesting then it hits from every over from here and mushtaq lefty is well aware about the fact and he has got a chance to hit this one out of the park he is on 17 from 11 balls here comes idris to mushtaq goes advances but straight to fail the one from there and the freight hasn't cost ribani hal titan of that much is 58 for three after the end of over number eight but 12 hours remaining and they have and france to chase it down i think it's bani hal titans who found almost are over the line out of the race go to sky per stay informed saminson yes if you had any of that uh this is the one from my first team which is समाप्ती हुई हैं अठावान रन बोर्ड पर क्या गेंद बाजी में परिवतन होगा आप तक स्विपनर्स का प्रयोग नहीं किया गया इस विकेट पर अलांके स्विपनर्स के लिए कोई मदद नहीं है नए और की शुरुआत पहली गेंद राउंड डविकेट ओफस्टम की सीध में सीधी रह रही थी विकेट कीपर के गिलाउस में केलना चाते थे कवर्ड के सर के उपर से गेंद और बले में कोई संपरक नहीं हुआ कोई मुलाकात नहीं हुआ है और अभी भी मुश्ताक लेफ्टी बने हुएं अठार रन बना कर नाबाद तेरा गेंद रुकाप तक उन्होंने सामना किया है ये गेंद उसको केला गेंद जा रहे वाँ तरड में शेतर में डीप में खिलाडी ताइना थे उन्होंने वहाँ गेंद को फील्ड कर लिया है आसानी के साथ दोड़कर साकिप नजीर ने एक रन पूरा कर लिया है इस एक रण के साथ शाथ तीन विकेट के नुकसान पर हाली मरक क्रिकेट कलब जीतने के लिए 207 रनों की दरकार थी जवाबी करवाई में अभी भी लंबा सपरता ही करना है और अभी भी एक सो अर्था लिस रनू कि अवा शकता है अगली गेन उठा कर केला है गेन वहां मिड़ विकेट के उपर से हवाई यात्रा पर गेन को बेजाए जस्ट बुखारा च्छका क्या स्ट्रोक लिया मिडल ओफ दबाद से लिया और वो जो मीठा आवाज आया था वही से लग रहा था कि गेन मिड़ विकेट के उपर से चली जाएगी गेरा रन पर पहुंचे नौ गेंदू का उन्होंने सामना किया है मुष्टाक जो कि नौन स्ट्राइकिंग छोर पर का ओफ स्टम की सीद में गेंद बाजी कर रहे हैं उसको वहां मिड़ विकेट के उपर से बेज रहे हैं लेग स्टम की सीद में गेंद बाजी करते हैं उसको स्कैले के उपर से बेज रहे हैं गेंद बाज वेबस नजर आ रहे हैं यहां साकिब नजीर के सामने हाथ खोलने उन्होंने शुरू किये हैं लगातार गेंदू को हवाई यात्रा पर बेज रहे हैं और यहां दर्शक बीच मैदान पर आते हैं पीट थप थप आ रहे हैं साकिब नजीर का और उसके बाद तुरंट वापर से ले जाते हैं और कुल मिलाकर छके के साथ एकातर रन बोर पर तीन विकेट के नुकसान पर साकिब नजीर दस गेंदू का उन्होंने सामना किया 17 रन बनाकर नाबाद आसान नहीं रहता है इस प्रकार के स्ट्रोक्स लेना विकेट पर ओफस्टम के बार छकाती हुई विकेट कीपर के गलाउस में फंबलो आगेन वहाँ फाइनलेक शेतर में जा रही है एक रन से नहीं रोक सकेंगे एक रन के साथ एक अथर तीन विकेट के नुकसान पर साकिब नजीर उनका साथ दे रहे हैं मुश्टाक लेफटी हलांकि मुश्टाक लेफटी की समली हुई पारी अब तक हमने देखी हैं विकेट काफी अच्छा है हलांकि इस्तियाक नाग आज कुछ कर नहीं पाए बड़े स्ट्रो के लिए पहले ही जा वहां खेलना चाहते थे और एक असान साथ लोंग ओफ शेतर पर लिया था यह गेन सीधी रह रहे थी पैड़ पेटा क्राइज प्रश्न पूछ रहे हैं वहां अमपार से नकारा इस अपील को और गेम पास में फील्ड हुई कोई रन नहीं मिलेगा और यहां पर ओवर पूरा हो गया अंतिम गेंद अच्छी गेंद थी कुल मिला कर यहां टीम का स्कोर अभी भी अपडेट कर रहे हैं इश्टियाक रोबी उन्होंने एक विकेट लिया है हम हलांके एश्टिय जिन्हों जो वहां पर चेस कर रहे हैं जीतने के लिए 279 की अवशकता है और हाली मैदान क्रिकेट कलब की टीम चेस कर रहे हैं मुश्टाक लोन 1915 गेंदू का सामना किया लगातार कोमेंट्स आ रहे हैं कोही नूर के बारे में लिक रहे हैं आप कही मत जाएगा जीक स्पोर्ट्स टाइम के साथ जुड़िये रहेगा कोही नूर भी आने वाला है आने वाले मैच्स में आपको कोही नूर भी नज़र आएंगे और खुल मिलाकर यहां ओफ साइड में छे खिलाडी नज़र आ रहे हैं ओन साइड में तीन ऐसा लग रहा है कि आए शौर्ट गेन का प्रेयो करेंगे जोंकि स्कैल ले को पीछे दखेला गया है अगली गेन सीधे बले से नाग ने अपने फॉलो त्रू में गेन को फील्ड कर लिया है कोई रन नहीं मिलेगा और यहां साकिब नजीर सामना कर रहे है इश्ट्याक नाग का इश्ट्याक नाग ने क्या गेन बाजी करी तीश्ट्याक रोबी का विकेट उन्होंने लिया था नाग की अगली गेन शॉट ओफ लेन कट किया गेन को गेन पॉइंट बॉंट्री के बार खूबसूरत स्ट्रोक ओफ स्ट्म के बार यह गेन जा रहे है तीश्ट्याक नाग के पास काफी गती है गती का ही इस्तिमाल किया फंबल वावा शेतरक शक्सी और चोके के साथ यहां तेजी के साथ स्कोर आगे बढ़ रहा है छी आथर तीन विकेट के नुकसान पर इस्तियाक नाग के विरूद इस प्रकार के स्ट्रोक्स खेलना आसान नहीं रहता है लेकिन साकिब नजीर क्या बले बाजी कर रहे हैं आज इस मैदान पर अगली गेंद इस्तियाक नाग के केला उसको गेंद गई वहां लंगोन शेतर में डीप में खिलाडी तायनात उन्होंने वहां गेंद को फील्ड कर लिया है एक से ज्यादा नहीं मिलेगा इस्तियाक नाग के पिशली गेंद ओफस्टम के काफी ज्यादा बार बड़ा स्ट्रोक लिया था पॉइंट पॉंट्री के बार और इसके बाद वापसी करिये इश्टियाक नाग ने स्टीट टिप पे पर अगली गेंड उठा कर खेला है वहाँ गेंड जा रहे है मिड विकेट सीमारेका के बार जस्ट बुखारा चोका क्या खूबसरत स्ट्रोक लिया असान नहीं रहता है इस प्रकार के स्ट्रोक लेना वाँ इश्टियाक नाग के विरुद और आडे बले से वहाँ स्ट्रोक ले रहे हैं एक आसी रन तीन विकेट के नुकसान पर नाग के अगली गेंड स्टम्स के पास है तिर्चे बले से गेंड को खेला इश्टियाक नाग के पास जो गती है उसी गती का इस्तिमाल क्या तर्ड मेंड पर गेंड फील्ड हुई है एक रन दोर कर पूरा कर लिया है बयासी तीन विकेट की नुकसान पर अंतिम गेंड का ना यहां बाकी इश्टियाक रोबी हलाके वापस चले गए हैं कुछ खास कर नहीं पाए नाग कोटे का तीसरा ओर कर रहे हैं बीस रन अब तक उन्होंने खरच की एक सफलता अरजित करिये शॉट ओफ लेंड गेंड खेला उसको गेंड फाइन लेके उपर से जस्ट बुखारा च्छका लेकिस्टम के बार इतनी दिशाहिन गें थी समय मिला क्रीज की गेराई का इस्तिमाल किया और अब इशारा आ रहा है कि गेंड ने बोडी लाइन से पहले टिप पाखाया था उसके बाद सीमा पार चली गई है साकिब नजीर खतरनाक सावित होते चले जा रहे हैं अब तक उन्होंने 22 रन बनाए हैं चोदा गेंडू का उन्होंने सामना किया है मुश्ताक चोबीस सत्रा गेंडू का उन्होंने सामना किया है इश्तियाक ना किये जो गें थी लेकिस्टम के काफी ज्यादा बार थी उसको उठा कर खेला था फाइनले के उपर से आठ दशमला भालांके अभी भी अपडेट हो रहा है 206 रन बनाए थे बानिहाल टाइटन्स ने टोस जितकर बले बाजी करने का फैसला और प्रिसिंशाया बानिहाल प्रीमेल लीग के जो करता दरता है सबाकर से उनःे विगेट को मैंटेन करके रखा है और करेक्स हैं लेकिन सुपनर्स को कोई मदद नहीं मिल रहा है सुपनर्स के लिए विगेट के कुछ भी नहीं है हलांके सीमर्स के अगर हम बात करेंगे जब सही टिपे पे टिपा करा रहे है तो गेंद में वेरेशन देखने को मिल रही है और वहां मोर्चे पर एक बार फिर से लगातार ओर्वर्द विकेट दाने आद से अंद्रूनी बाग लगा गेंद जा रहे है वहां तर्ड में शेतर में डीप में खिलाडी तायनाथ उन्होंने वहां गेंद को फील्ड कर लिया है चेहल कदमी करते हुए 22 गज का सफर ताई किया 86 तीन विकेट पर गेरवावर यहां पारी का प्रोगती पर है अगली गेंद फिर स्टम्स के पास है केला उसको गेंद मिर विकेट शेतर में चली जा रही है गेंद के पीछे खिलाडी दोड रहे हैं उन्होंने गेंद को रोक लिया है और अपने काबू में वहां किया एक रन से फिर भी नहीं रोक सकेंगे पर यह अब समय था दोनों ही बले बाजूं के पास दोड़ कर एक रन पूरा कर लिया है अठासी तीन विकेट पर दस दशम लब दूवर की गेंद बाज जब तक हुई है लगातार तेजा करमड जा रही है यह गेंद ओफस्टम के सीध में उसको केला गेंद जा रहे है वां फिर लाग ओन सीम एरेका के बाद जस्ट बुकारा चोका ओफस्टम के बाद यह गेंद थी उसको क्खेला और उन साइड में दर्शाता है कितनी काबलिय थे मुश्ताक लेफटी के पाज और मुश्ताक लेफटी के अगर हम बात करेंगे लगातार स्टूक्स ले रहे हैं बरपूर ले रहे हैं मिडल ओफ दे बैट से ले रहे हैं और चोके के साथ 92 तीन विकेट के नुकसान पर मुश्ताक लेफटी ने अब तक 19 गेंदू का सामना किया एगली गेन सीधी रहे रहे थी बैक फूट पर मुश्ताक लेफटी को बीट करती हुई गेन विकेट कीपर के गलाउज में 207 विशाल चिनोती बरपून लक्षे सामने जवाबी कारवाई में अब तक 92 रन बनाएं तीन बोहमूली विकेट्स खोई गेरवावर यहां पारी का प्रोगति पर एद्रीस बोलिंग कर रहे हैं लगातार स्टम्स के पास है एक और अच्छी गेंद अंतिम समय तक प्रिथीक्षा बर किया और फिर गेंद बास की गति का ही इस्तिमाल किया गेंद जा रहे हैं तर्ड में शेतर में एक रन पूरा कि पचपन गेंद उकाना अभी भी बागे काफी अच्छा विकेट हैं दर्शक भी काफी आए हैं और ऐसा लग रहा है कि 10,000 से ज्यादा लोग इस समय इस मुकाबले का आनन ले रहे हैं और भीच भीच में वो टिम टिम आती हुए लाइट समय नजर आती हैं जब फ्लाइड से नहीं रोग सकेंगे अंतियम गेंद पर एक रन ओवर पुरा हो गया है पिंचान वे तीन विकेट के नुकसान पर जीतने के लिए 207 रन का लक्षी सामने मिला था सेंद आप ओन नब बेले ओन इस 95 फर प्रे नइन ओर्स रमाने 112 नीन इन फिप्टी प्र वालस 112 नीन Saqib Nazir has now joined the party and join it in style he goes to 27 on the other side he got Mushtaq lefty he is on 32 from 22 balls it's end up over number nine 95 for three it's all set for the chase big chase going on and the game is on it's balanced in now looks like Muntazirwani is going to operate with the ball and he is gonna face Mushtaq lefty is on strike lefty is on 32 on the other side Saqib Nazir is on 27 from 16 balls he pledged to knock on and has taken him easily quite easily good shots good-looking shots control shots this time high India maximum waiting for the Empire signal but I think it has gone all the way it's Mushtaq lefty now but he has to go after every ball as the Rukahil from red is climbing up they need 112 from 54 balls it's 12.44 the Empire is checking there waiting for the Empire signal for the final decision from the Empire where is the ball where has the ball gone the Mushtaq lefty is having a with Saqib Nazir but they think that it's on the chase is on big chase is on and they need to stay in the game if they wanna if they managed hit one or two balls from every or from here they're almost in the game waiting for the Empire signal still waiting for the Empire signal what is the Empire's call if it is six then they are over hundred the cross of the three digit mark but if it is they goes to ninety nine they will move to ninety nine oh it's six here it is Montezerwani welcomed with the bank it goes all the way went all the way over third man region for the maximum and Montezerwani will be under serious hammer as Mushtaq lefty is going to take him on and why not he's in dire need of that desperately need runs now it's still down to a record on rate they need 12 from here Mushtaq lefty on strike once again on the stops nice to it away and it will bring Saqib Nazir back on strike Saqib is on 27 from 16 balls Mushtaq lefty moves to 39 from 24 balls 1 0 3 1 0 2 4 3 on the board our number 12 in progress Montezerwani bowling his first one seven runs from his two balls here go Saqib this time patched down the ground but straight to bowler good fielding effort from Montezerwani there saved some runs for his team this is what athleticism is and definitely Montezerwani will fancy his chance again as to Saqib Nazee Saqib is on 27 from 17 balls Montezerwani once again play enemies play enemies lock hitting going on the onside and isn't he getting close to the pitch of the ball and the ball is getting over him passed to him and the keeper behind the stem is doing the rest blocking it and the dog balls continue and the record only is climbing once again now they need 1 0 5 from 50 balls 50 deliveries to go 1 0 5 is what they need seven wickets in hand but Saqib Nazeer is on strike this time aged but just short of the keeper didn't go straight to the keeper and again a dog delivery hat-trick of dog delivery is against Saqib Nazeer good come back from Montezerwani he was hit on a very first delivery of the air but after that he made a good come back a glorious come back and isn't heeding any freebies to the better Saqib is on 27 he is unable to make any contact with the ball this time watched high in the air all the way for the maximum well Empire is saying it is just two runs what is going on well this shot is over to be hit as a six and Saqib Nazeer did well to hit at a six but he just should track with the line there and Empire single that is just two and these two will taste they go to 1 0 5 it's end up Montezerwani is over nine from his first one now they need 1 0 3 in the remaining eight hours the Saqib Nazeer will be cursing and cursing his luck he will be cursing this line as the four runs were just cut from the shot it's Saqib Nazeer he goes to 29 39 is what the individual score of push that lift is the Saqib has got a big responsibilities or his shoulders the guy has a power he can hit and he can watch big on the other side Mushtaq left he can either reach and either hit big Montezerwani is over comes 10 and nine runs from his first over it's 1 0 4 for 3 of the completion of 12 or 13 or up the game in progress it's about start who is one of all the 13 to want 12.88 almost 30 rounds needed from here put over 48 balls one two three runs again this time it didn't bounce from that much state low and the battery is unable to made any solid contact with the ball and straight went to the keeper door delivery to start there were good start door as Idris is bowling his third door 17 rounds from his two hours he's bowling his third one 1 0 4 is what is on the board and they required 1 0 3 from the remaining 47 balls it look it looks almost impossible for Holly Maidan cricket color once again this time launched slashed away but straight to the fielder he's coming back for the second and Saqib Nazeer denied as Saqib Nazeer wanted strike but now they are coming back for a second what is going on some lack of awareness from the field of there which allowed better for the second one they have completed the couple and it's 1 0 6 on the board but I think it isn't an easy chase it is never it has never been an easy chase for Holly Maidan cricket count it's 1 0 6 for 3 Saqib is on 39 29 and and Mushtaq is on 41 that's nine runs away from his half century this time still over deceiving him on the pace isn't able to make any solid contact with the ball again a dot delivery good over 10 now from Idris smear it's 1 0 6 for 3 sitel there Mushtaq is on 41 27 balls he has faced till now and the required round rate is over 30 now it looks almost impossible for Holly Maidan cricket count and why'd they miss they missed it in the death overs against the guy who was launching them big Mozee Bulhaq this time slashed away but straight to the field a one run there and the single will bring Hakeem Nazeer back on strike Saqib is on 29 from 20 balls and the other side Mushtaq goes to 42 from 28 balls Saqib has go has to take these two balls on but we're not quality did against Hyresroop Saqib has to do exactly same against Idris if they want to stay in this game he need to take this around he need to make this big over as they have as Idris has just being that cheap cheap cheapskate has been close fisted with the ball again this time slashed away cuts away sit right to the fielder but he isn't able to stop that one and the ball race away down towards the point region FOMO this is what Saqib Nazeer can do he has got one more chance in this air to take Idris on if he managed to hit him away I think it will be Chazon the game will be on and it will be balanced and now they need 96 from 43 balls Idris goes to 24 from his 2.5 balls Saqib once again this time short shuffled across it's way down the leg side and Empire is waving his arms extras couple of extras added to the total and the second moves to 1 1 3 4 3 and the last two ball of the over is still coming up it's still coming up who is gonna finish the over in style has Mushtaq lefty got some guts to take Idris on or will Idris finish the over on a dot and they need to make this over big as they have got just nine runs from this over till now as the required owner it's 13.12 Idris 26 from his 2.5 balls once again Mushtaq this time short covered away but a single there or no one there a fielder is quick enough to send a throw there it is a draw to end over number 13 and up the over number 30 it's 1 1 3 4 3 now they need 93 from remaining 42 balls seven hours remaining and 93 is what they need they have got seven wickets in hand but I think it's almost over for Holly Maidan cricket call I'm okay so 14 93 wicketée can be nuts on PC 13 and系 3 ohir's ki samma pti huyen bu yin jit na ke liye 93 ono kiya wa shakta hai boleh is giendu kani abhi ba haki hai wicket haangki jiji saka karse minne pehle bhi kaata kaffee ya chha wicket a huge wicket he or majji bo look nedi darsh atya hai kia agir aap jump कर संभल कर बले बाज़ी करेंगे तो अंत में आप बड़े स्टोक्स सकते हैं तो कुल मिला कर अभी भी लंब डे ही करना है साकिप नजीर 33 किस गेंदु काउन源 immersive औरल्फी तंत परिवतन होगा क्या सिपनेरस का इस्तिमाल यहां किया जाएगा अब तक में शितिमनेर सक ubiqu का अगर हम बैटिंग टीम की बात करेंगे और अभी भी तिरानवी रनों की अवशकत है लगातार फिल्डिंग में परिवतन किया जा रहा है सिलिप कोडन्स में कोई खिलाडी नजर नहीं आ रहे हैं बैकवर्ड पॉइंट डीप पॉइंट स्वीपर कवर लॉंग ओफ लॉंग ओ नजर आ रहे हैं डीप मिड विकेट और डीप बैकवर्ड स्केर लेक पर एक खिलाडी नजर आ रहे हैं नए और की पहली गेन पैट पटकराई प्रशन पूछ रहे हैं अमपायर से लेकिन इस अपील का कोई असर नहीं अमपायर पर निश्चित रूप से गेन लेग स्टम को चोड़ कर जा रही थी कोई रन नहीं 114 तीन विकेट के नुकसान पर मुष्टाक लेफरी 43 रन बना कर नाबाद 29 गेंदू का उन्होंने सामना किया है और साकिप नजीर 33 एकिस गेंदू का उन्होंने अब तक सामना किया ये गेन उठा कर खेलना चाते थे कवर्स के उपर से बारी सिरा और गेन तर्ड में के उपर से चली जा रही है अमपैर की इशारी की प्रितिक शाप तक को इशारा नहीं आया है क्या गेन ने बॉंडी लाइन से पहले टिपा खाया है या नहीं खाया है और अब इशारा आ रहा है कि गेन सीमा पार 6 रनों के लिए हलांके विश्वास से बरा हुआ स्ट्रोक नहीं था कवर्स के उपर से केलना चाहते थे बाहरी सिरा लगा था और गेन्द में इतनी ज्यादा गती थी कि वहां तर्ड में के उपर से चली गई 114 रन तीन विकेट्स के नुकसान पे अभी भी लंबा सफर ताई करना है हलांके दो जम्में हुएं बले बाजी समय बीच मैदान पर 43 रन बना करना बाद मुश्ताक लेफ्टी केल रहे हैं साकिब नजीर 49 बाइस गेन्दों का सामना किया 87 रनों के आवशकता है 40 गेन्दों काना यहां बागे मुकाबले कानन ले रहे हैं टर्फ विकेट हैं काफी अच्छा विकेट हैं और अब राउंड विकेट गेन्बाजी करेंगे फिर बला चलाया इस बार मोटा ताजा सिरा और गेन फिर थर्ड में सी मारेका के बार एक और जस्ट बुखारा चखका हलांके विश्वा से बरा हुआ स्ट्रोक नहीं था कवर्स के उपर से केलना चाते थे मोटा सिरा लगा और एक और छखका खाते में छखके के साथ तालियों की गूड गड़ आट आप सुन सकते हैं हमारे माइक्रोफोन के जरिये और जुई बड़ा स्ट्रोक आता है दर्शक अपनी जगह पर खड़े खड़े होकर सरहाना करते हैं बले बास का साकिब नजीर पेंतालिस 23 गेंदुका सामना किया लगातार खतरनाक सावित होते चले जा रहे एक बार फिर स्ट्रोक लिया फील्डर ताहिरा थे उनसे कासान सक है छूट गया है दर्शकों का जो दबाव है जो वो शोर मचाते हैं बिल्कुल दर्शकों के करीब से फील्ड कर रहे थे लपकने का प्रियास और छूट गया एक और जी वंदान मिला यहाँ बले बाज को कुल मिला कर साकिब नजीर 45-23 गेंदू का सामना किया इश्तियाक नाग ने वहाँ अला कि क्या छोड़ा है इश्तियाक नाग के पीछे काफी लोग देख रहे थे उन्होंने लपकने का प्रियास किया अंतक प्रियास किया असफल रहे 47 रन नाबाद साकिब नजीर तीन रन दूर अपने अर्दिशत अग से 128 तीन विकेट पर 89 रनों के अवश्चा था 38 गेंदू काना बाके उसको उठा कर केला गें मिड विकेट के उपर से जस्ट बुखारा छटका गेंद काफी ज़्यादा दूर गई है इतनी दूर गई है ऐसा लग रहा है कि गुमशुदा के अंदर तलाश में इसका रिपोर्ट लिखवाना होगा क्योंकि वहां से गेंद वापस नहीं आएगी और इसी के साथ साकिब नजीर की अर्दिशत के पारी क्या स्ट्रोक लिया मिडल ओफ दे बैट से लिया मिड विकेट के ऊपर से लिया और त्रेपन रन बना कर नाबाद 25 गेंदू का उन्होंने सामना किया है टीम का स्कोर 134 रन तीन विकेट की नुकसान पर 73 रनों की यह भी भी आवश्यकता है 37 गेंदू का ना बाकी है और जिस प्रकार से यहां साकीब नजीर बले बाजी कर रहे हैं ऐसा लग रहा है कि चीज़े आसान सा हो गए यह गेंद उटा कर खेला डीप में खेला डीता ना थे उन्होंने वहां गेंद को फिल्ड की आसान नहीं रहता है दर्शकों के पास है वहां गेंद को फिल्ड कर लेना एक रन के साथ टीम का स्कोर 135 तीन विकेट के नुकसान पर 206 रन बनाये थे बानियाल टाइटन्स ने जीतने के लिए 207 रनों की आवश्यक्ता थी और हलमदान क्रिकेट कलब 135 रन तीन विकेट के नुकसान पर मुश्ताक लेफटी वो भी अर्दिशा तक से काफी करीब हैं साकिब नजीर ने अपना अर्दिशा तक पुरा किया और ये जोड़ी खतरनाग साबित होती चली जा रही है इस जोड़ी को तोड़ने की जुरूरत है और लगाता की रास्ता है फिल्डिंग टीम के लिए वो विकेट्स का है अगर उन्हें जीतना है अगर उन्हें इस मुकाबले में वापस आना है उन्हें विकेट्स लेने होंगे उन्हें इस जोड़ी को तोड़ना होगा और मुश्ताक लेफटी तेन तालीस तीस गेंदू पर और साकिब नजीर चोवण चोपीज गेंदू का उन्हें सामना किया बहाथर रनों की आवश्कता है च्छतीस गेंदू का ना बाकी बारा की आउस्त से रन बनाने होंगे और जिस प्रकार से यहां साकिब नजीर बले बाजी कर रहे हैं ऐसा लग रहा है कि इसकोरासान इसे चेस होगा अगर हम मुझी बलाकी बात करेंगे जब वो बले बाजी करने के लिए आए थे संबल कर बले बाजी कर रहे थे और अंत में क्या बड़े स्टोक्स लिए मिडल ओफ दे बैट से लिए और मनु रंजन करवाया जो फलर लाइट से हैं वो आफ होती हैं और वो टिम टिम आती हुए लाइट सान हो जाते हैं और अलागी दृश हमें देखने को मिलते हैं यहां बानियाल के इस खूबसूरत मैदान से बानियाल प्रेमिर लीग का यह एहम मुकाबला चल रहा है तोस जीता था बले बाजी करने का फैसला किया था इश्ट्याक नाग अलागे आज वो कुछ खास करने ही पाए शुरुआत में उन्होंने अपना विकेट कोया था उसके बाद जब गेंद बाजी कर रहे थे तो इश्ट्याक रोबी का विकेट उन्होंने लिया था मुश्टाक लेफ्टी और साकिब नजीर की जोड़ी लगातार खतरनाग साबित होती चली जा रही है विकेट काफी अच्छा है स्पाट फ्लाट विकेट मिला है लेकिन इश्ट्याक नाग आज कुछ खास कर रहे ही पाए और इश्टाक इलाही ने भी आज अच्छी बले बाजी नहीं करी है नजरे मुश्टाक लेफ्टी और साकिब नजीर के उपर है और अगर हम ओफ साइड की बात करेंगे स्केर फ्लाट विकेट बाउंडरीज हलांके उतनी बड़ी नहीं है और अगर स्ट्रेट बाउंडरीज की बात करेंगे काफी बड़ी है ये गेन उठा कर खेला लंगोफ के उपर से एक और खूपसुरत छका जस्ट बुखारा छका लगातार गेंदू को हवाई यात्रा पर बेज रहे हैं हवाई सेर के लिए बेज रहे हैं और छक्ये के साथ 141 तीन विकेट के नुकसान पर जीतने के लिए सरसट रनों के अवशकता है 35 गेंदू काना यहां बाकिए इतना शोर हैं आप सुन सकते हैं हमारे माइक्रोफोन के जरिए और तक्रीबन 10,000 से ज्यादा लोग इस मुकाबले का आनन ले रहे हैं और आप देख सकते हैं हमारे स्क्रीन के मदद से लगातार जो दर्शक हैं वो बीच मैदान पर आ रहे हैं बले बाद साकिब नजीर का पीर थप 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 आ रहे हैं उनकी होसलाब जाई करते हैं उसके बाद तुरंत वापस चले जाते हैं ताकि किम्ती समय जाया ना हो इस मुकाबले का साकिब नजीर लगातार खतरनाक साबित हो रहे हैं साटरन बना करना बात ये गेन आडे बले से स्टोक लिया गेन जारी ये लॉंगान शेतर में फील्डर ताइना थें उनसे गेन रुकेगी नहीं एक और जस्ट बुखारा चोका क्या खूबसुरत दिश्च में देखने को मिल रहे हैं क्या खूबसुरत ये स्टोक था और लगातार जो वहां दर्शक हैं वो अपनी जगह पर खड़े खड़े होकर सरहाना कर रहे हैं इस बले बास का लगातार गेंदू कहाँ यात्रा पर बेजने हैं ओफ स्टम के बार करने हैं वहां ओफ साइड में स्ट्रोक ले रहे हैं लेग स्टम पर करते हैं वहां ओन साइड को टार्गेट करते हैं विकेट के चारु छोर से स्ट्रोक ले रहे हैं बरपूर ले रहे है दिशाहीन गेन लेक स्टम के बार केलना चाहते थे वहाँ अमपैर का इशार आ रहा है वाइड बॉल का काफी दिशाहीन गेन थी और इस एक रन के साथ 147 तीन विकेट के नुकसान पर मुनवर भई जिस प्रकार से यहाँ बले बाजी हो रही है ऐसा लग रहा है कि आसानी के साथ 207 तक पहुँच जाएंगे और दाद देनी होगी यहाँ साकिब नजीर की जिस कैलिबर के वो खिलाडी है जिस फोर्म में वो चल रहे है रेड आट फोर्म में चल रहे है और आज भी अच्छी बले बाजी करिये लाइक स्टम पर केलना चाहते थे टाइम नहीं कर पाए स्ट्रोकों गेंद गई वहाँ और आसानी के साथ दोड़कर एक रन पूरा कर लिया है और इस एक रन के साथ 148 रन तीन विकेट के नुकसान पर 148 फोर्ट अलस अफ ट्री स्टम चैट नहीं टोड़कर लिकेट आसानी कि साथ एकन अजरी सार्ड लूर्ट निहान ऑना जूर्ट तोर्ट आसा के साथ प्रूप नहीं मैंजिऄ he's sealing the deal in style can he sees the initiative lit up the center he's on song on fire here comes idris huge bang away there she goes half a dozen all the way and praise is gathered for young fella hitting the big fella out of the center just book out of six coming 150 comes up it's 154 motoring along waterman look at his body size but look at the size of the six that is monster out of the center look at money is being showered and everything is happening over here 154 for three it's game on game on over here at bunny hall it isn't over here ladies and gentlemen don't walk away don't walk away because sakem nazir is here to walk away with the match it's 154 for three ever number 15 is on onslaught hitting is on he's going berserk he's unleashing the terror with the bat he's terrorizing the ball us over here and baller idris is clueless because it's class personified sakem nazir at his very own best in his own style he's trying to maroud the cricket ball making the ball fly out of the center again and again it is in everyone's cup of tea but he's taking them on he's hitting them deep he's hurting them with his bats being over here 154 for three this game isn't over yet so don't walk away stay there in aisles in your chairs and watch this man going berserk and praises gillard once again round of applause he soaks in that and his pocket is filled with money dollars being showered on him it has been incredible it's been moth watery it's been crunchy manty what an arc surprising all of us over here one and all he's on song he's on fire and a new ball is coming on to the field and fourth ampere walks on with the ball box we need new balls we need fresh balls to press into service it's 154 for three bonnie hall premier league edition 10 well they can't get better than this what a match what a match look at the remarkable scenes and sakib nazir is making all of us feel proud over here here is idris again where this one is going where this one is is going advances down the track shimmies down the track and ball goes down towards backward upsker will pick up a single in the form of leg buys 155 of three over number 15 we are in what 207 is what really waits harley maidan cricket club and they're trying to demolish the bowling attack and it's been sakib nazir with top notch here is idris again in the air military will it go all the way we'll activate and watch and ball is coming back onto the field and mustak lefty will scamper through for the second one with that brace and expensive comes to an end 15 gone one five seven for three class brilliance sheer class and balance from sakib nazir and mustak lefty has played second fiddle aspect hospital water and innings it's been a complete package thank you all the beloved well you're talking of this all important battle 157 game isn't over yet battles are trying to make a statement with the bat ball also trying to hit the deck card but it's all been a great to watch it's been treat to watch and everyone is loving beat up blood viewers beat the people physically available over here at bunny hall sportsville it's cricket is bonanza underway and look at it's a past two time people are loving in the night it's almost 15 minutes quarter past 10 and people are still in their seats witnessing this all important match it's going to be a great game of cricket it will be remembered for ages and years to come because look at this game look at the craze and cricket is attracting millions of fans from this part of the world and look at people not moving look at roar from the crowd it's certainly amazing unbelievable scenes coming your way enjoy wherever you are 157 and this is what we all need natural therapy and it's 157 for 315 done well talking of idris's spell he missed his half century but just three runs but all praise to sake of nazir young lad walking towards the middle when his team needed almost 200 rounds and they were struggling but this guy has shown some class personified well the people talking about the dimension but the sexes he hit it they would have been six on every ground wherever he played and here comes akib malinga well the malinga was there what has malinga got for saakib nazir saakib is breathing fire at the moment well what an innings what an innings he has turned on the chase on he has turned on the tables on for halimadan cricket golf at bunny hall titans they look clueless they're all over the in the hill here comes malinga saakib goal advances but way down the side waiting for the empire signal yes what it is it's an extra start they over now they need 49 from 30 balls it's chase on game on and why but i think almost the home of gdp abani hall has been scrapped here as has been spilled here over saakib nazir and then it was much but this is the gesture this is the gesture which make this team which make this game above all be that any game in the world but this is these are the gestures here goes saakib advances launched but straight to field at this time it's a single and the single will take saakib to 71 and here comes mushtaq lefty back on strike he's on 45 five runs away from his half century deserving half century for mushtaq lefty will he get there in style will he lock this one he has to launch at any cost there this time chance it was in the slot but missed but straight to feel that and he made a mess of it and ball wrestling down towards the long out region for more he moves to 49 just one run away from his half century what a partnership a match winning partnership from this duo they held their high they held their head high and what an innings what an innings from both the battles 49 for mushtaq lefty 71 from saakib high in the air watched once again waiting for the empire signal two runs there and that's it it's half century for mushtaq lefty 51 from 34 balls well chin up man well done your beauty well him team needed most the guys stood tall lead from the front and alongside saakim nazir they have turned out the game on they have turned out the tables around for halimadan cricket cup here comes saakib malinga to mushtaq lefty 51 is on mushtaq lefty here launched high in the air all the way maximum just bugola six it is game up don't go anywhere it's mushtaq lefty who has won at the party now look at the another spectator he is walking towards the middle again the pocket is being filled up and he has taken him all oh look at the scenes some emotional scenes beautiful scenes going on 171 for three now they need 36 from 26 balls would you believe it at some time it looked like it is going all the way it is going it's impossible for halimadan to chase this one down but this door has stood up the lead from the front and the game is on but i think now it's halimadan's cricket club's game to lose hasani ke saad dog karek run pura ka liya hai is ekran ke saad jitne ke liye pentees ronokia wa shakta hai pichis gendu kana ya ba ki hai 172 advances down the leg side wide it is it has insulted the injury two extras two wide in a terrible and look at that dollars are being spilled by saakim nazir now because pockets are filled pockets are full why he can't keep that but talking of this great game of cricket these two coming back breathing fire with the bat terrorizing the ballers and making a statement and one ball statement in the air and we'll have to wait and what does it carry we'll have to wait and watch is it going to be that two shot it's 175 for the loss of three we are in over number 60 what's going on unbelievable seeing us here at the bunny hall cricket stadium well saakib nazir has turned the game on and empty and mustak lefty alongside him has and it's now down to just eight runs per hour they need 32 from 24 balls at some time it was 96 from 43 balls and now it's just eight transfer or i think it's hali madhana's game to lose now they're 175 for three what an innings from this duo what but they have taken care of the they have taken care of the hopes they have taken care of the responsibilities which were over them and saakim nazir especially the young batter from polama is brighting is shining high is shining here at the bunny hall cricket stadium he is on 71 mustak lefty will be on strike he's on 59 from 37 balls here comes knock to lefty lefty pulled away pulled away fielder is there he has done well to stop that one it is a single to start the over but single will bring saakib nazir back on strike but everything saakib is touching it's turning into gold and saakib is that that class of a player this is the class of this young man he is on 71 where is this ball going where is this now going knock to saakib nazir where is the ball going again in that ratio punt style but this time he misses it but i think he's a right-handed ratio punt look at his shot just one-handed sixes all over the ground continuously he is going across he's going across wanted to hit that number this time he misses and nog has a door delivery for his spell it's one seven six for three just and now he takes him on तो पुकार दो कि अईचा तो कि आगद सीचस्स तो पर फ्रेग कि भी नम्सै एट अरिकी पांटिंग तो तो आगदी युज युज टो एट वंधी इनाग डालेग का गग धॉटी मिलाज टॉट अगवान अवड़ लुट इनागा यूज अभड़ लूट खांट लूट ए and if they manage to finish it on a past journal it's really going to be an icing on the cac and will it be the same man to take them over the line 182 for three here is not again Saqib Nazir advances hits it away on to the onside we'll get a single 183 waterman one-man army stood like rock of Gibraltar rain posted concrete and told everyone over here you drop to me not a man to drop and he has taken them on and he has taken care of everything over next ball on middle and off and just behind the ball and backs it plays it back at the ball of senate bounced in front of knock one more run at it 184 for three talking of Saqib Nazir complete package short pack big demaka continues his good run Saqib Nazir you beauty you freaking beauty advances this time but misses this time but they are coming back and they have completed the single and now they need 22 just 22 runs needed from 18 balls and look at the scenes and look at the players it's almost done for Bonnie Hall Titans I think as Saqib Nazir is still there he is on 78 22 is what they need a 22 is what Saqib Nazir need to complete his century but I think he is not he won't be able to complete his century but what an innings it's no less than a triple century it's no less than a double century it's no less than a landmark but what a what an inning Saqib has played here all Bonnie Hall they're up on their feet they're applauding they're cheering for Saqib Nazir and the guy deserve every moment the guy deserve every applause and the guy deserve every every cheer which is going around the corners here at the Bani Hall Cricket Stadium 22 is what they need from 18 balls Ishtiak has completed his quota four overs 33 runs and one wicket from his spell it's 185 for 3 22 needed 18 balls to go it's Muntazir Muntazir has been brought back his previous or went quite expensive it was this man Saqib Nazir who took him out on the other side we got for Mushtaq lefty he is on 61 from 39 balls Saqib to Muntazir once again where is Saqib this time going really finished the match in this over as in the previous over he has taken Muntazir on and has completed his half century in that over where is this ball going Saqib once again advances edge but just short of a keeper and the keeper pumbles and one run there they are coming back for the second they are coming back for the second pumble there a big mix up but Mushtaq lefty has denied him for a second and he will be on strike it's 186 for 3 7.41 is the required run rate now Mushtaq is on 61 from 39 balls Muntazir has given away 31 runs from his 2.1 balls 17 balls remaining where is they go why are they going 17 balls here comes Muntazir to Mushtaq once again outside of the match the keeper isn't able to stop that one they are coming back for the second Mushtaq is coming back for a second and we'll complete it with this and now they need 19 from 16 balls almost run a ball 188 3 wicket can uxan par Mushtaq lefty 3 turn bana karna but Saqib Nazir or Mushtaq lefty kia pari kheel rae hain lagataar vipakshi team ko bar raka up to kis mukabla me and abhi bhi halangke lamba saafr tae to nahi karna hai 19 runo ke awash raka hai 16 gundu kana ya hain baki lagataar fielding me tab dili ki jarae hain aur muntazirwani koate ka tisra over kar rhea yaya gain us ko ٹha kar kela hai long hof ke upar se ampair ki išari ki prithikshah karna hi hoaghi abhi koji išara naihi aaraya ay abhi shaara aare aek tippe ke baad gen si ma par kya stroke liya midl of the bat liya or Mushtaq lefty ko yaa pasan kar rhea rhea a dire dire dherr shak meidan me aare buzurukh aare galee melre a and unka peer thap thap aare ea aur uske baad unke jayb me kuj đalte ee aur turent waapas chelay jate ee aur kul मिलाकर मुष्टाक लिफ्टी सड़ सट एक तालिस गेंदू का उन्होंने सामना किया है और जीत के काफी करीब पहुंच गई है पंद्रा रनों की आवश रकता है पंद्रा गेंदू काना बाकिये रन बॉल से काम चलेगा ये गेंद फ्रंट फूट पर केला उसको गेंद जा रहे वाँ मिडविकेट शेतर में एक रन पूरा किया दूसरे की मांग कर रहे थे छोड़ा इरादा बदला इरादा एक ही रन मिलेगा और इसे एक रन के साथ अब जीतने के लिए चोदा रनों की आवश रकता है चोदा गेंदू काना बाकिये मुनतजिरवानी कोटे का तीसरा ओवर क के बार केलना चाहते थे टाइम नहीं कर पाई अपने स्ट्रोक को गेंद गई यह फाइन लेक्षेतर में और दोनों ही बले बाजुने चेहल कदमी करते हुए दोड़कर एक रन पूरा कर लिया है अब जीतने के लिए तेरा रनों की अवशकता है तेरा गेंदू काना यहां बाख किये है it's been master class it's been top-notch hitting the purple patch what an innings incredible and it's been impressive it's been massive 198 just nine made it from 12 balls it's almost all over but you can't say until the last ball is non-ball but literally i can say with seven wickets in hand should be easy one should be a walk in the park should be a kick walk it should be 198 the three just nine needed in 12 balls what's going on you are kidding me you are kidding me who would have thought the game will go down like this akib advances goes down the ground but straight to fail the one run there now it needed from 11 balls who would have thought that it will go below that run a ball at one stage they need 96 from 43 balls at that time it looked impossible but after that it was all about the class of sakib nazir and mushtaq lefty here is adil rishi 30 runs from his 3.1 balls one wicked but i think it's almost over almost over and adil rishi can't save bani hal titans here eight needed 11 balls to go 199 is on the board mushtaq is on strike he's on 72 from 43 balls what an inning is from mushtaq lefty the south leading from the front when his team needed him most he stood tall commet thou commet the man and it's mushtaq lefty he goes and moved to 72 from 43 balls partnership and the partnership will be remembered for age 150 plus partnership from this duo who would have thought that this partnership will make them at one stage looked almost impossible for them but now it's just formalities being failed here here comes adil rishi to mushtaq lefty mushtaq is on 70 this time watched sit straight to fail that they made a mess of it and goes all the way poma now four needed from 10 balls almost over they're over 200 mark and now it's mushtaq lefty but i think mushtaq lefty should end this game on this delivery just four runs needed from 10 deliveries four needed will this be the final ball will this be the final off and it pulls it it pulls it away onto the onside there is a field at midweek it's just a single now three needed it is in over yet epic one to be precise watch again out of nearby they're roaring over here they're dictating terms other wishes bowling three needed three needed four will mean they're over the line quite comprehensively it is we lost the ball in the night sky sakab nazir the man and look at the crowd they're assembled they're surrounded sakab nazir they lost the ball in the night sky what tonight he's being lifted carried on shoulders what a man goodness gracious excellent typical sakab nazir short pack big democca gun dynamite and taking his side over the line with ease it's hali maidan running the ground and beating the opponent's side in such a passion it will be remembered and look at the celebration and sakab nazir is still on the shoulders he's being carried and what a win for hali maidan after being down under now high flying up above the world so high like a diamond in the sky with this victory hali maidan stella in the tournament and advance to the next stage my Solomon earth and we will answer my entire team gaur habib and and I will take you back to the studios of jk sports time we'll be back next time till then take care of his aslam lake or amatullah